अभी मैं गांव डूमरखां में हूं और मेरे साथ मानवी है। मानवी ने प्लस टू में जींद में टॉप किया है आर्ट से, तो इनसे बातचीत करेंगे कि जो आर्ट से जींद में पहले नंबर आई है गुड़िया, कि किस तरह से इनकी पढ़ाई का शेड्यूल था, कितनी घंटे ये स्टडी करती थी, क्या ये बनना चाहती है, और उनके परिवार से बातचीत करेंगे। इनके पिताजी भी मेरे साथ हैं। गुड़िया, राम राम बेबे।
राम राम सर।
आप हाथ ना लगाओ, नो बैठो, रुको एक
तो मेरा नाम मानवी है और जैसा कि आपने बताया कि मेरे डिस्ट्रिक्ट में ninety six ninety seven point four percent आए हैं।
हम्म।
तो मेरा शुरू से पढ़ाई में रुझान रहा है और अगर बात करें तैयारी की तो वो टीचर्स ने मदद की है और जैसे टीचर्स रिसोर्सेज़ को यूज़ करना सिखा देते हैं कि कैसे आपको अलग अलग रिसोर्सेज़ को यूज़ करना है, अगर कोई गलती हो तो उसमें भी मदद करते हैं सुधारने में।
हम्म।
फिर वो बताते रहते हैं साथ साथ कि जैसे साल आपका पूरा ये साल चल रहा है तो वो बताते रहते हैं कि ये टाइम आ गया, अब आपको रिवाइज़ करना है, अब सैम्पल पेपर करने हैं, अब गलतियों पे ध्यान दो, पेपर प्रेजेंटेशन कैसे देखो।
हम्म।
और मेरा आगे जाके अभी सी यू ई टी फ़िलहाल और आगे जाके यू पी एस सी की तैयारी करने का एम है।
जैसे आपने मतलब आपके प्लस टू में 97 परसेंट आए ना आर्ट में, हाँ, तो इतने ज़्यादा नंबर आए।
नाइन्टी सेवन पॉइंट फोर।
आपने प्लस टू में नॉन मेडिकल, मेडिकल इस साइड क्यों नहीं ली, मतलब आर्ट ही क्यों चूज़ किया?
मैंने आर्ट्स इसलिए चूज़ की क्योंकि एक तो मुझे यू पी एस सी की प्रिपरेशन करनी थी, तो मुझे लगा कि उसके यू पी एस सी के सिलेबस के हिसाब से आर्ट्स लेना ठीक रहेगा, एक बैकग्राउंड सा तैयार हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
और दूसरा कि मेरा इंटरेस्ट भी इन सब्जेक्ट्स के लिए ज़्यादा था।
हम्म। तो आपने कल पता चला कि जींद में टॉप किया है?
नहीं, परसों स्कूल में।
परसों जब रिजल्ट आया स्कूल से पता चला।
हाँ हाँ।
तो परिवार वालों का क्या रिएक्शन था, क्या बोल रहे थे?
सब बहुत खुश थे। पहले तो बस परसेंटेज ही मतलब पता चली, रिज़ल्ट निकाला, फिर स्कूल में बुलाया था, फिर उन्होंने बताया, फिर देखा, फिर सब खुश हुए।
हम्म। जो आपका मतलब टाइम टेबल था, शेड्यूल था, कितने घंटे स्टडी करते थे आप?
मैंने ऐसे मतलब कभी घंटे नहीं देखे क्योंकि डिपेंड करता है वो तो हो सकता है कोई जल्दी कर ले, कोई लेट कर ले, पर आपको मतलब डिप आपको देखना चाहिए कि क्वालिटी कैसी है, आप कैसे तैयारी कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
और वो भी ऐसे नहीं कि चैप्टर ही कर लिया, फिर क्वेश्चंस वगैरह भी करना, तो ऐसे।
हम्म। सिलेबस कितनी बार करे हो, कितनी दफ़ा मतलब?
सिलेबस चार पांच बार तो पक्का किया होगा।
चार पांच बार।
हाँ।
हम्म। मतलब एनसीईआरटी बुक से किया है या फिर कोई और भी किया है?
नहीं, एनसीईआरटी बुक से ही किया है। पॉलिटिकल साइंस का तो एनसीईआरटी से ही किया है, बाकी सबका भी एनसीईआरटी से किया है, बस हिस्ट्री की रिफ्रेशर से भी किया था पहले और एनसीईआरटी, मेन एनसीईआरटी रही है।
हम्म। आपके माता पिता क्या करते हैं?
अ, मेरी मम्मी होम मेकर है और मेरे पापा एक फार्मर हैं।
हम्म। नमस्ते जी।
नमस्कार जी।
क्या कहना चाहो जी, गुड़िया ने मतलब जींद में टॉप किया है?
ये सबके लिए खुशी की बात है जी, मेरे परिवार के लिए, मेरे गांव के लिए और स्कूल के लिए, आप सभी लोगों के लिए खुशी की बात।
हम्म। हम्म। तो देखो मतलब कि महिला महिलाओं पर आज भी बहुत सारी बंदिशें हैं अपने समाज में। गांव लोग देहात में देखा तो कि महिलाओं को, लड़कियों को ये कपड़े नहीं पहनने, ये नहीं पहनने, इसको लेकर क्या कहना चाहोगे? एक आपका एजुकेटेड परिवार है। हम्म।
समाज की अगर हम बात करें तो आज भी बहुत सारी औरतों को समस्याएं समाज में देखने पड़ रही हैं।
हम्म।
जैसे कि हम बात करें तो सरकार ने भी इलेक्शन के अंदर रिजर्वेशन दे रखी है महिलाओं को, और उस रिजर्वेशन के हिसाब से वो इलेक्ट होके भी आ जाती हैं, फिर भी उनको बाद में भी दिक्कत आती है।
हाँ।
जैसे आमतौर पर महिलाएं पंचायतों में जाने से गुरेज करती हैं, उनके परिवार का कोई अन्य सदस्य ही उनकी तरफ से जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
समा, समाज को जो है ना एजुकेशन ही बहुत आगे लेके जाती है, और जब पूरे समाज में एजुकेशन का स्तर इतना बढ़ जाएगा तब ऐसी कोई बात देखने को आपको नहीं मिलेगी।
हम्म। अभी आगे गुड़िया से मतलब गुड़िया आगे और क्या करना चाहोगे अभी?
अभी फ़िलहाल बस सीयूईटी की तैयारी और उसके बाद फिर ग्रेजुएशन के साथ यूपीएससी की भी तैयारी, अभी तो यही है।
हम्म। गुड़िया आप क्या कहना चाहोगे जो मतलब महिलाओं पर इस तरह की बंदिशें हैं भाई? बहुत सारे गांवों में तो ऐसा है कि दसवीं कर ली बहुत है, उसके बाद शादी कर लो, या प्लस टू कर ली बहुत है, मतलब।
मुझे तो इतना लगता है इस इशू पे कि सारे इंसान हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेल है कि फ़ीमेल है, क्योंकि अगर आप देखो अचीवमेंट्स देख लो तो फीमेल्स ने भी उतना ही किया है।
हम्म। हम्म।
जब दोनों कर सकते हैं इक्वल, तो इंसान होने के अलावा और कोई डिफ्रेंशिएशन होना ही नहीं चाहिए।
हम्म। सर अगर देखे जाओ मतलब कुछ सालों तक लड़कियां ज़्यादा बाजी मार रही हैं। हम यूपीएससी की बात करें दसवीं की या प्लस टू की, लड़कियां ज़्यादा नंबर लेके आ रही हैं।
नहीं, बहुत सारे अब जैसे इनके स्कूल का रिजल्ट आया है तो उसमें लड़के भी हैं जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट में टॉप किया है, तो ऐसी कोई बात नहीं है ये तो।
हम्म। हम्म।
और
मतलब है कुछ ना कुछ, देखो कहीं ना कहीं लड़के पढ़ाई में लापरवाही कर रहे हैं, लड़कियां ज़्यादा सीरियस हैं।
मैं तो ये मानता हूँ कि पेरेंट्स का काम ये होता है कि आप अपने बच्चों को अपना कीमती समय और संस्कार, ये दो ही चीज़ें आप दे सकते हो सबसे ज़्यादा, मतलब इसी से फ़ायदा होता है।
हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं लड़कियां घर पर रहती हैं, वो ज़्यादा पढ़ती हैं, ज़्यादा तैयारी करती हैं। लड़कों से घर वाले भी थोड़ा बहुत काम ले लेते हैं या थोड़ा बहुत वो इतना ध्यान पढ़ाई पे ज़्यादा नहीं, इसलिए लड़कियां हर बार ज़्यादा कामयाब रहती हैं।
हम्म। हम्म। जी। गुड़िया आपकी एक्स्ट्रा एक्टिविटी और क्या है, मतलब खेल कूद कुछ और?
खेल कूद में मेरा खेल कूद ज़्यादा नहीं है मतलब उसमें कुछ, लेकिन मुझे जैसे स्पीच वगैरह इन चीज़ों में इंटरेस्ट है।
हम्म।
मतलब आपने पहले से सोच लिया कि यूपीएससी क्लियर करेंगे, IAS बनेंगे, उसके बाद कुछ ऐसा है आपके मन में कि महिलाओं को लेकर मैं ये करना चाहूँ कुछ अलग से, या फिर लड़कियों के लिए कुछ अलग से होना चाहिए अपने समाज में आज?
अ, मेरा सोचना ये है कि बस खुद अच्छे से एजुकेटेड होके इतने काबिल बन जाओ कि दूसरों को भी गलत चीज़ों को आप अपोज़ कर सको।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि शुरू में तो बचपन में सोचते रहते हैं कि ये करना है वो करना है, और बड़े होते होते होता है कि फिर आप करप्शन कर रहे हो या कुछ और कर रहे हो।
हम्म।
तो मैं बस ये सोचती हूँ कि उन चीज़ों में नहीं जाना है और जितना अच्छा देश को समाज को एजुकेटेड होके उतना देना है।
यस यस सर आप क्या कहना चाहोगे? मतलब बहुत सारे युवा आज नशे की चपेट में आने लग रहे हैं। अब हम बात करें चाहे स्टूडेंट की भी, स्कूल में, कॉलेज में या यूनिवर्सिटियों में नशा का बढ़ावा भी एक तरफ।
इसके बारे में तो मेरा यही कहना है कि जब युवा के पास कोई काम नहीं होता तो वो जब खाली होता है तो अन्य बुराइयों की तरफ चला जाता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए परिवार वालों को भी ये चाहिए कि जब वो स्टूडेंट से जैसे जैसे बच्चे की एज बढ़ती है, अगर उसको कोई लाइन दें। हमारे लोकल देहात में यही सबसे ज़्यादा बड़ी समस्या रहती है कि बच्चा एन एनर्जेटिक है, बच्चा अगर पढ़ना चाहता है उसको गाइड नहीं कर पाते हम।
हम्म। हाँ।
वो तो एक कच्चे घड़े की तरह होता है, उसको पता नहीं होता, लेकिन पेरेंट्स को ये उसको एक लाइन देनी होती है कि भाई आगे किस कोर्स में जाना है, कहाँ पढ़ना है। मैं बात करूँ तो बृजेंद्र सिंह की, जो मेरे बड़े भाई हैं, वो एक बात हमेशा कहते हैं जब भी उनसे बात होती है कि आप अगर ये सोचो कि मैं यहाँ लोकल देहात में मैं सबसे ज़्यादा होशियार हूँ, आपको अपनी काबिलियत का तब पता चलेगा जब आप बाहर जाओगे और वहाँ आपको और भी आपसे भी इंटेलिजेंट बच्चे मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ खड़े होके, जैसे दिल्ली है, एजुकेशन का एक हब है, सारी स्टेटों से बच्चे वहाँ पढ़े।
हम्म।
यहाँ ठीक है आप टॉपर हो, वहाँ जब दिल्ली जाओगे तब और बच्चों के पास खड़े होगे तब आपको अपना लेवल पता चलेगा आप किस लेवल पे खड़े हो। तो इसलिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए और पढ़ाई ही एक ऐसी चीज़ है। सर छोटू राम जी ने कहा है कि विद्या से विनय आती है और विनय से ही आदमी को शोहरत हासिल होती है। तो एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है जिससे सारी चीज़ें सबसे आसान है और अन्य कामों की बजाय, और उससे सारी चीज़ें अपने आप ही परिवार को, खुद को, स्वयं को, माता पिता को, टीचर को, सबको समाज में बहुत ज़्यादा शोहरत जो है ना एजुकेशन अगर हम प्राप्त करते हैं उससे मिलती है।
बिल्कुल। गुड़िया, आज के टाइम में विदेश जाने का एक ट्रेंड चल रहा है अपना हरियाणा में, तो बहुत सारे युवा लड़के या लड़कियां जाने लग रहे हैं, उनको लेकर क्या कहना चाहोगे आप? मतलब अगर कुछ करना है तो ऑप्शन यहाँ भी तो है ना, अपने भारत में रह के करो।
हाँ, कि क्यों ना हम कुछ ऐसा करें कि आप विदेश जाने की सोचो ही ना, जाना गलत नहीं है, लेकिन क्यों ना हम अपने देश को इतना अच्छा बना दें, तो जो हमने यहाँ से सीखा है अपने देश को भी कुछ दें।
हम्म। हम्म। सर एक बड़ी समस्या शायद बेरोजगारी भी है, बेरोजगारी ज़्यादा नहीं हो रही अपने?
जितनी ज़्यादा आबादी होगी, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई सबसे पहले तो हमारे को स्वयं को समाज के लोगों को भी ये चाहिए कि भाई आबादी पे कंट्रोल करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सरकार भी तभी बेरोज़गारी को, चाहे किसी भी पार्टी की सरकार हो, तभी वो दूर कर पाएगी बेरोज़गारी की समस्या को।
हम्म हम्म। इसके पीछे शायद यही रीज़न है कि ज़्यादा युवा है विदेश में जाने लग रहे हैं, बेरोजगारी भी।
हाँ, ये ठीक बात है, बेरोज़गारी के कारण ही आजकल युवा जो है दूसरे देशों की तरफ भाग रहा है, लेकिन मैं ये नहीं मानता वो वहाँ क्या काम करते हैं, किस तरह रहते हैं।
हम्म। हम्म।
ये ठीक है कि अगर आप स्टडी वीज़ा पे जाते हो और अगर आप वाकई में वहाँ पढ़ना चाहते हो तब तो ठीक है, लेकिन किसी काम के लिए मैं नहीं मानता।
हम्म।
यहाँ भी संसाधन है अपने देश के अंदर, यहाँ भी काम किया जा सकता है। जितनी सैलरी वो वहाँ से प्राप्त करते हैं, यहाँ भी आसानी से हम अन्य कोई काम अगर करें, बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट की स्कीमें हैं, उससे उतनी ही इनकम यहाँ भी प्राप्त की जा सकती है और हमें इस चीज़ का भी गर्व हुआ कि हम अपने देश के लिए कुछ कर रहे हैं।
गुड़िया, आपके पास मोबाइल फ़ोन है खुद का?
अभी खुद का आया है, पहले घर का था तो कल ही आया है।
कब आया, कितने दिन पहले आए? कल ही लेके आए, मतलब प्लस टू कर ली गुड़िया ने और फ़ोन अभी आए हैं।
हाँ।
सोशल मीडिया यूज़ करो आप, फेसबुक, इंस्टाग्राम या कुछ और?
नहीं, बस व्हाट्सएप और यूट्यूब बस।
क्या मानो आप, मतलब सोशल मीडिया पे बहुत सारे एक्टिव रहो आपके आ, इस टाइम टाइम के जो युवा हैं, क्या मानो आप किस तरह से मतलब?
मुझे लगता है सोशल मीडिया का उतना यूज़ करना चाहिए जितना आपके लिए ठीक हो या फिर आप कुछ कर सको।
हम्म।
कि जैसे यूट्यूब है, आप वहाँ पे एंटरटेनमेंट भी कर सकते हो, गलत काम के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, सही काम के लिए भी।
यस हाँ।
आप उससे सीखने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, सिखाने के लिए भी।
हम्म।
तो अगर आप सिखा सकते हो तो सिखाओ ऐसे अच्छे काम के लिए।
जी। और गुड़िया क्या संदेश देना चाहोगे, मतलब और जो बहुत सारी अपने लोक देहात में लड़कियां हैं उनको लेकर?
अ, मुझे लगता है एक तो गाइडेंस की काफ़ी ज़रूरत होती है, क्योंकि अभी भी देखें तो जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया है किसी को तो यही नहीं पता होता कि आगे क्या करना है, या एंट्रेंस आ गया है, या फिर मुझे ये करना था।
हम्म।
तो एक गाइडेंस मिलनी चाहिए और स्टूडेंट्स को ध्यान में रखना चाहिए कि वो राइट डायरेक्शन में जाए, और कि आपको अगर गलत चीज़ें अवॉइड करना है तो वो आप खुद ही कर सकते हो। आपको खुद ही सोचना पड़ेगा आपका फ्यूचर कैसा होगा अगर आप उन गलत चीज़ों में इंडल्ज हो रहे हो। तो वो आप खुद कर सकते हो, आप खुद के लिए अच्छा भी कर सकते हो, बुरा भी। तो अपने लिए डिसाइड करो क्या सही है, उस सही रास्ते पे चलो और हार्ड वर्क करते रहो।
जी। सर आप क्या कहना चाहोगे लड़का लड़की में भेदभाव को लेकर? शायद अब तो ख़त्म हो गया क्योंकि एजुकेशन बढ़ रही है, फ़र्क आने लग गया, पहले ज़्यादा था।
लड़का लड़की वाला जो आप सवाल मेरे से पूछ रहे हो, मैं तो इसमें यही कह सकता हूँ कि मेरी पांच बहनें हैं, वो सब भी पढ़ी लिखी हैं, जिसमें तीन लेक्चरार है, एक ने लॉ की हुई है और मेरे पास तीन बेटियां हैं और एक बेटा है छोटा, और एक भांजी जिसकी उसकी भी मैंने परवरिश की है, वो अभी पीएचडी कर रही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इन सबको हमने अच्छी एजुकेशन दिलाई और कभी इन्होंने भी निराश नहीं किया। ये नहीं है घर का सारा काम यही देखती, पढ़ाई में तो होशियार हैं ही हैं, तो बहुत सारे बच्चे इनसे कंपटीशन करते हैं।
हम्म।
ये हर साल अपनी क्लास में फर्स्ट रही हैं, कभी भी इन्होंने मौका नहीं दिया।
हम्म।
ये शील्ड आप देख सकते हो, इन्हीं की हर साल ये लेके आती हैं।
हम्म।
और ऐसी कोई बात नहीं है भाई परिवार घर का कोई और काम भी इनको ना आता हो, सारी चीज़ें हैं। मेरे को बेटे में और बेटियों में कोई फ़र्क नहीं है और इन सबको मैं अफसर बनाऊंगा।
बिल्कुल जी। तो मानवी और उनके परिवार तक बातचीत करी है आपने, कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।